राजस्थान में CIC गमासान जारी राहूल प्रियंका से मिले सचिन पाइलेट राजस्थान की CIC संकट के बीच पुर्व उपमुख्य मंतरी सचिन पाइलेट ने अपने समर्थक विधायकों के साथ दिल्ली में राहूल गांधी और प्रियंका गांधी से मुलाकात की है सुत्र बताते हैं कि कॉंग्रेस ने उन्हें दोबारा प्रदेश अध्यक्ष का पद देरे की संभावनाओं से इनकार कर दिया है हाला कि उन्हें कॉंग्रेस पार्टी का राष्ट्रिय महासचिव बनाया जा सकता है सुत्रों के अनुसार सचिन पाइलेट की पिछली दो दिन में कॉंग्रेस के कौसावध्यक्ष एहमद पटेल और संगिठन सचिव केशी वेनु गोपालन से मुलाकात हुई है सचिन पाइलेट की कॉंग्रेस महासचिव पिरियंका गांधी वाडर से टेलिफोन पर बात होने की सूशना भी है उधर पार्टी आला कमान का रुख देखते हुए मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अपने खेमे के विधायकों से कहा राजनिती में कभी-कभी जहर का कड़वा घूट पीना पड़ता है उन्होंने कहा कि कई बार दिल पर पत्थर रख कर फैसले करने पड़ते हैं सौमवार को जेसल मेर से जैवपुर रावन्ना होने के पहले गहलोत ने अपने विश्वस्त मंत्रियों विधायकों के साथ विजार विमर्श किया इससे पहले रविवार शाम को हुई विधायकों की बेटक में संसदीय कार्यमंत्री शांती धारिवाल सहित अन्य विधायकों ने बागियों पर करवाई की मांग करते हुए कहा कि इन्हें अब कभी वापस नहीं लिया जाना चाहिए इस पर गहलोत ने कहा कि हमें आला कमान के फैसले का सम्मान करना है आला कमान जो भी फैसला करेंगे उसे हम मानेंगे गैलत ने का कि राजनेते में कई बार नहीं चाहते हुए भी कई बाते माननी पड़ती है कॉंग्रेश कॉंग्रेश कमेटी के अध्यक्ष गोविन सिंग डोटासरा ने कहा कि बागियों को कारेकरताओं की भावनाओं का सम्मान करते हुए वापस आना चाहिए उधर कॉंग्रेश कारे समीती के सदर्श रगवीर मीना ने कहा कि बागी विधायक अगर फ्लोर टेस्ट में कॉंग्रेश के पक्ष में वोट करते हैं तो उन्हें माफ पर दिया जाएगा रगवीर मीना के बयान को सुलह की कवायत से जोड़ कर देखा जा रहा है कॉंग्रेश की कोशिश कर रही है कि जो 14 अगस्त से पहले किसी भी फॉर्मूले पर बात बन जाए और पाइलेट वापसी के लिए तयार हो जाएं ताकि फ्लोर टेस्ट से पहले ही सरकार को सुरक्षित किया जा सके कॉंग्रेश की इस कोशिश की एक वजे बियस्पी के छे विधायकों पर मंगलवार को राजस्तान हाई कोर्ट में आने वाला संभावित फैशला भी है अगर हाइपोर्ट विएसपी विधायकों के कॉंग्रेस में विलैपर स्टे देता है तो कॉंग्रेस सरकार को बचाना मुश्किल हो जाएगा